धार्मिक मानेताओं के अनुसार इस वटिक को धनके देवी लश्मी जी का श्वरूप माना गया है जिसे मालग के रूप में धारन किया जाता है इस वटिक निर्मल, रंगहीन, पारदर्जी और सीथ प्रभव करने वाला उपरत्न है आयुर्वेद में इस वटिक का प्रयोक सवी प्रकार के ज्वर, पित्य प्रको, सारिरिक, दुर्बलता एवं रत्य विकारों को दूर करने के लिए सहत अथवा गवमूत्र के साथ औसध जी होती के रूप में किया जाता है, जीयोतिसी की द्रष्टी से इस वटिक को पूर्ड विधी विदान और सदबाव के साथ कंट में धारन करते रहने से समत्त कारियों में सफलता मिलने ले लगती है तथा विवात और समस्याओं का अंत होने लगता है, इस वटिक की माला भय भी नहीं रहता और किसी महत्पून कार के लिए घर से बाहर जाने से पहले यदि माता लश्मी की पूजा अर्षना करने के बाद इस फटिक की माला धारां करके जाएं तो वह कार आसानी से पूरा हो सकता है और उस कार में सफलता मिल सकती है यदि घर बरिवार में किसी कारण से आर्थिक संकर चल रहा हो तो इस फटिक रत्न को गंगा जल से पवित्र करने के बाद मंत्रों से सुध्ध करके पूजा इस्थल पर रखना सुब होता है व्यापारिक प्रतिष्ठानों और दुगानों के स्वामी यदि पवित्र एवा मंत्रों से सिद्ध की गई इस फटिक की माला अत्वा इस फटिक रत्न को अपनी धन रखने के तिजोरी में रखें तो आशर जनक रूप से व्यापार में लाव मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती है यह उपाए करते समय इतना अवश्य धन रखना चाहिए कि जिस तिजोरी में इस फटिक अत्वा रत्न रखा जाए उसका दरवाजा उत्तर दिसा में खुले वास्तु सास्तर के अनुसार धन रखने के तिजोरी सदे दक्चन दिसा में ही रखने चाहिए जिससे कि जब उसे खोला जाए तो उसका दरवाजा उत्तर दिसा में ही खुले